हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे 1427 रुपे का निवेस करके आप एक करूबा फंड कैसे त्यार कर सकते हैं जानने के लिडियो अन तक देखे अगर चैनल पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन प्रेस कर देखे अगर आपकी उम्र 40 पार हो चुकी है और आप परेशान है कि अभी तक एक भी पैसा नहीं जोर पाए तो चिंता करने की कोई बात नहीं है दरस एक काहवत तो आपने सुनी होगी जब जागो तब सबेरा इस मुभावे का अर्थ को सार्थ करते हुए 10-15 साल में भी आप बरे स पाने की सिकायद जताते हैं पैंतु सच कहूं तो ऐसे लोग कभी भी अपना विंत लच्च हासिल नहीं कर पाते ऐसा नहीं है कि निवेज के लिए आपको किसी बड़ी रक्म की आउशकता है आप छोटी निवेज पर भी बड़े फंड ट्यार कर सकते हैं केवल आपको अप भी निवेज शुरू कर सकते हैं एसाइपी द्वारा एक फिक्स्ट छोटी रासी का प्रती मंत निवेज किया जाता है इसलिए शुरुवात में छोटी लग सकती है लेकिन धीरे धीरे वह फंड बरा होने लगता है इसके आलवा फंड पर रिटन और उस पर रिटन भी बढ नहीं लगता है नतीजा कंपाउंडिंग ग्रोथ के साथ आपको पैसा देखने को मिलता है देखे दोस्तों करोरों का फंड ट्यार करने के लिए लॉंग टम का इंवेश्मन करना जरूरी है अगर आप दसल के लिए इन्वेश्मन करते हैं तो आप कर रूपती बन सकते हैं ह वहीं अगर आप 15 साल का इंवेश्मन की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको माशिक SIP नीमम 15,000 रुपय करना होगा प्याज 15 पतिसत के सालन्य के हिसाब से कूल निवेश्मन की 27,000,000 रुपय होता है रिटर्न आपको 24,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 प्लानिंग कर दो आपको मासिक SIP 6,600,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कुल मैचुर्टी भेलू आपका हो जाएगा एक करो एक लाग असी हजाद 639 रुपए करते हैं तो आपको मंतली एक हजाद चाश्टू सेदा इस रुपए इस रुपए इन्वेस्ट करना होगा प्याज धर आपको 3530 के साला ना पकल लेते हैं तो कुल निवेस पर रिटर मिल आपको कुल मैचुर्टी एक करो तीन हजाद चौदर रुपए मिलेगा देखे दोस्ता आज का वीडियो हमने जानकरी कादर बनाया है अगर आपको किसी भी मैचुल फंड में साइपी करना है तो किसी भी मैचुल फंड हाउस का अच्छे से जानकरी प्राप्त कर पैसे को को इंवेस करना शुरू करें